क्या यहाँ पर कनाडा एक और बिगेस्ट अपसेट क्रिएट कर सकती है इस वर्ल्ड कप के अंदर? पिछला मैच अगर आप कनाडा को उठा के देखते हैं, वो अगेंस्ट आयरलैंड था इसी वेन्यू के ऊपर और 12 रन से वहां पे कनाडा ने जीत दर्ज करी थी। सब एक्सपेक्ट कर रहे थे जो आयरलैंड की टीम है, जो रेगुलर टी ट्वेंटी खेलती है हर एक जगह जाके, वो हार गई अगेंस्ट कनाडा। और जो पाकिस्तान की टीम है, इसका मोरल डाउन आप पिछला मैच उठा के देख लो, उसके अंदर क्या हुआ। 120 का टारगेट था, सबको लग रहा था 86 जो परसेंटेज था विनिंग वाला, विन प्रेडिक्टर जिसको हम कहते हैं, वो पाकिस्तान के फेवर में था और पाकिस्तान चेस नहीं कर पाती, 6 रन से हार जाती अगेंस्ट इंडिया इसी वेन्यू के ऊपर। इससे पहले डलास के ऊपर टीम खेलने गई थी यूएसए के अगेंस्ट, 15 रन डिफेंड नहीं कर पाए थे ये लास्ट ओवर के अंदर जो हैरी स्टॉप डाल रहे थे। फिर सुपर ओवर का तो आप पूछो ही मत, उसमें तो अलग ही घमासान हो गया, 19 रन बना दिए थे मोहम्मद आमिर, पता नहीं क्या स्पेल डाल रहे थे वो, और इनकी टीम चेस नहीं कर पाई थी सुपर ओवर के अंदर 19 रन। तो जो मोराल है ना, जो हम वाइब्स की बात करते हैं, एनर्जी की बात करते हैं, कनाडा की बहुत ज्यादा हाई है और जो पाकिस्तान है उसकी लो है। तो देखने लायक मैच होगा। स्वागत है आप सबका मैच नंबर 22 के अंदर। मुकाबला है कनाडा बनाम पाकिस्तान के बीच में, जो खेला जाएगा Nassau County international cricket stadium New York के ऊपर। मैच टाइमिंग है आज रात के 8 बजे। तो सबसे पहले देखते हैं यहां पर जो ये पॉइंट्स टेबल है ग्रुप ए का, ये क्या कह रहा है। ग्रुप ए का मुकाबला ही है, तो आप ध्यान दीजिए ये जो मैच है ना पाकिस्तान के लिए बड़ा क्रूशियल है। पाकिस्तान के दरवाजे बंद कर सकती है क्वालिफिकेशन के कनाडा की team for the super 8। वैसे लगभग आपको पता है इंडिया तो क्वालिफाई करनी है, जिस तरह की टीम है, मैच विनर्स इस टीम के अंदर। यूएसए की बात करते हैं, इनको भी लगभग क्वालिफाई कर जाना चाहिए, जब इन्होंने इतना मुश्किल रास्ता आसानी से तय कर लिया था पाकिस्तान के खिलाफ, तो they deserve to be in the super 8। Canada इनकी बात करें तो यार ये भी क्वालिफाई कर सकती, पहला मैच भी यूएसए को हरा सकते थे ये, बट वो एरन जोन्स ना आड़े तिरछे आ गए थे कनाडा के। बट इस गेम में देखते हैं क्या होता है। पाकिस्तान 2 के लिए दोनों हारी है, नेट रन रेट बहुत खराब है, तो ये गेम भाई साहब देखने लायक होगा। तो बहुत सी चीज़ें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पिच के बारे में बात करेंगे। आ, इस गेम के अंदर हाई चांसेस है 90% की एक फ्रेश पिच का इस्तेमाल किया जाएगा, तो कंडीशंस कैसे बदलेगी इसके बारे में बात करूंगा। और भी बहुत से पॉइंट्स है जो आपको हेल्प करेंगे एक बेहतर फैंटेसी टीम बनाने के अंदर, मतलब ऐसा मजा आएगा आपको। और जो बहनें वीडियो देख रही हैं उनको भी नमस्कार, ठीक है, क्योंकि मैंने भाई साहब बहुत बार वीडियो में प्रयोग कर लिया तो वो नाराज़ हो जाएंगी और अगली बार मेरा वीडियो देखने नहीं आएंगी, तो इसलिए मैं दिल से क्षमा चाहता हूँ आपसे। तो वीडियो पूरा देखना, जो भी आप देख रहे हैं, everyone watching from the world, आपको मजा आएगा इस मैच के अंदर, क्योंकि ये गेम है ना, ये रोमांचक होगा। वन साइडेड शायद नहीं होना चाहिए जिस तरह से पाकिस्तान खेल रही है। एंटरटेनमेंट के पूरे नंबर मिलते हैं इस टूर्नामेंट के अंदर। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। सेम आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी हम थोड़ी बहुत जो होती है ना, ऐसी हरकतें चालू कर देंगे जिससे आपको मज़ा आना लगे। तो भाई ज्वाइन कर लेना वहाँ पर भी, ठीक है, फॉलो कर लेना। अब चलते हैं nassau county international cricket stadium की तरफ। न्यूयॉर्क के ऊपर मैच है जहां पर हमने कल ही मैच देखा, साउथ अफ्रीका बांग्लादेश का मैच था दस जून को। क्या हुआ था उस गेम में? ऐसा हुआ कुछ नहीं। पहले आती है यहाँ पर जो टीम थी साउथ अफ्रीका एक सौ चौदह बना पाती है, फिर यहाँ पे जो टीम थी बांग्लादेश, एक टाइम पे लग रहा था चेस कर जाएगी, फिर जैसे ही वो लास्ट ओवर आता है और बॉल जो महमूदुल्लाह ने मारी थी फुल टॉस सीधी, सबको लग रहा था छक्का जाएगा, बट वहां पर एडन मार्करम आ गए सामने बाउंड्री के, कैच लिया और अपनी टीम को मैच के अंदर जीत दिलाया केशव ने। इवन नोकिया का स्पेल गजब का रहा था, तो equal contribution from the bowlers, रोक दिया उनको। चार रन से हार गई थी ये टीम बांग्लादेश की। इससे पहले एक सौ उन्नीस बना था, इंडिया पाकिस्तान का मैच था जिसमें पाकिस्तान छह रन से हार गई, एक सौ तीन बना नौ विकेट के नुकसान पे, ये चेस हो गया एटीन पॉइंट फाइव ओवर्स में। ये I think match था साउथ अफ्रीका नेदरलैंड्स का जितना मुझे याद आ रहा है, जिसमें डेविड मिलर ने एक रेस्क्यू वाली पारी खेली थी, एक सौ सैंतीस बना, एक सौ पच्चीस I think Ireland का मैच था अगेंस्ट कनाडा, जिसमें कनाडा डिफेंड कर जाती है, नाइन्टी सिक्स बना दस विकेट के नुकसान पे। ये इंडिया आयरलैंड का मैच है जिसमें इंडिया चेस कर गई थी ट्वेल्व पॉइंट टू ओवर्स में, सतहत्तर बना दस विकेट के नुकसान पे। ये था श्रीलंका का स्कोर अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। तो सारे मैचेस भाई सब याद है, क्योंकि काम धंधा है नहीं अपने पास, यही काम है, उठो मैच देखो सारा टाइम, तो वही चलता रहता है यार। मैचेस याद हो गए, एक एक बॉल याद है मेरे को, कोई उठा के पूछ लेना रात को इस बॉल पे क्या हुआ था। फोर्टीन पॉइंट टू ओवर्स की फर्स्ट इनिंग्स के अंदर जब ये टीम बैटिंग कर रही थी फलानी, तो क्या हो गया था, कहाँ से फील्डर ने बॉल पकड़ी थी, ये भी बता दूं मैं। इतना नल्ला आदमी हूं मैं, सीरियसली कह रहा हूँ। कनाडा की बात करते हैं, यहाँ पर इस वेन्यू के ऊपर इस टीम ने खेले हैं, एक मैच खेला है और कनाडा यहाँ पर जीती है, वन स्लैश वन हुआ है, टू नहीं। पाकिस्तान यहाँ पर एक खेली है जो हारी थी अगेंस्ट टीम इंडिया, और बैटिंग फर्स्ट तीन चेस करते हुए तीन मैचेस जीते गए हैं। बॉलर्स को आपको अपनी फैंटेसी टीम में ज़्यादा जगह देनी है, सीधी बात है। प्रति ओवर आठ, भाई मजाक चल रहा है क्या, ये मेरा आईपीएल का ही लिखा रह गया, इसको सीरियस मत लेना। प्रति ओवर यहाँ पे पाँच के आसपास रन बनते हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और जो लास्ट मैच था साउथ अफ्रीका बांग्लादेश का, उस मैच में पेसर्स ने नौ विकेट निकाला था और स्पिनर्स ने चार। अभी तक जो यहाँ पर छह मैचेस हुए हैं उसके अंदर पेसर्स ने सिक्सटी फोर विकेट निकाला है, पहली पारी में फोर्टी टू, दूसरी पारी के अंदर ट्वेंटी टू। तो पहली पारी के अंदर पेसर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट आर्म पेसर छप्पन, लेफ्ट आर्म पेसर आठ, स्पिनर्स को चौदह विकेट मिले, मतलब कुछ है ही नहीं इनके लिए, इज्जत ही नहीं है कोई। पहली पारी के अंदर स्पिनर्स ने निकाला है पांच, दूसरी पारी के अंदर नौ विकेट निकाला है, जिसमें से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स के आठ विकेट है और लेग स्पिनर्स के यहाँ पर भाई साहब छह विकेट्स है। ठीक है, तो ये हाल रहा है। Pacers to play the biggest role in this game, सीधी बात है। और अगर आपको एक और मैं डेटा बताऊं तो अभी तक क्या हुआ है इस वेन्यू के ऊपर, स्पिनर्स ने डाले हैं कुल मिला के आप सोचो 47 ओवर डाले स्पिनर्स ने, मेरे पास एक डेटा है, 47.2 ओवर स्पिनर्स के नाम रहे और पेसर्स ने 174.2 ओवर्स डाले। तो आप क्लियरली समझ सकते हो कि पेसर्स यहाँ पे ज़्यादा बॉलिंग करता है। पेसर्स की इकोनॉमी 5.5 की है और स्पिनर्स की इकोनॉमी यहाँ पे 6.1 की है। तो that's the clear cut advantage to the pacers. चाहे इकोनॉमी देख लो चाहे ओवर नंबर्स देख लो, तो पेसर्स को ज़्यादा बैक करना है। ये देख सकते हो South Africa Netherland, India Pakistan, South Africa Bangladesh, तीन मैचेस एक पिच के ऊपर खेले गए थे। तो इस गेम में I don't think कि चौथी बार उसी पिच के ऊपर मैच होगा, बहुत कम चांसेस है। ये देखें आप, उस पिच का इस्तेमाल हुआ था। तो इस गेम में जो ये पिच है ना, इस साइड वाली, इसके जस्ट बगल की साउथ अफ्रीका नेदरलैंड वाली, मतलब जिसपे पिछले तीन मैच में उसके बगल वाली पिच का अभी तक एक भी बार इस्तेमाल नहीं हुआ है, शायद इस गेम में इस्तेमाल कर लिया जाए, क्योंकि अब दो मैचेस बचे हुए हैं। इसके बाद कल यहाँ पर इंडिया और यूएसए का मैच होना है, फिर ये वेन्यू खत्म खत्म इन द सेंस यहाँ पे कोई भी मैच नहीं होएगा। सामने की बाउंड्री बहत्तर है, स्क्वायर छियासठ और सत्तर। तो इस गेम में फ्रेश पिच का इस्तेमाल होगा। निन्यानवे point nine percent spinners wicket पे डालते हैं, विकेट्स मिलते हैं। वह बाउंस की बात करते हैं, न्यूयॉर्क के जो बाउंस है डलास के बाद सेकंड मोस्ट बाउंस देखने को मिला है। और हमने बात भी करी थी, जो बॉलर्स एकदम परफेक्ट लेंथ बॉल डालते हैं, परफेक्ट बाउंसर्स डालते हैं, उनको विकेट्स मिले हैं एज कंपेयर टू जो इधर उधर डालते हैं। ऑटनल बर्टमैन को विकेट क्यों नहीं मिला? क्योंकि भाई साहब फुल यॉर्कर्स लेंथ डालने को देख रहा था, इस वनवे पे यॉर्कर्स पे विकेट इतने नहीं मिले। पिछले मैच में जो उसने सेकंड लास्ट मैच में फोर फर निकाला था बर्टमैन ने, हार्ड लेंथ डाल के निकाले थे वो सारे। ये स्टेडियम का व्यू है, weather forecast clear and out है। कैसी लगी आपको पिच रिपोर्ट कमेंट करके बता देना। चैनल भी नहीं हो ना यार सब्सक्राइब करो, अच्छा लगता है जब दो चार लोग और जुड़ते हैं अपने परिवार के अंदर, तो लगता है यार कुछ तो बढ़ोतरी हो रही है, क्योंकि पता है हज़ार दो हज़ार तो जुड़ेंगे नहीं, दो चार लोग जो देख रहे हैं अभी मेरे भाई बंधु, सब्सक्राइब कर लेना यार। आगे चलते हैं, दोनों टीम्स ने आपस में खेला आज तक एक मैच 2008 में खेला था जहां पर यह टीम जीती थी पाकिस्तान की। अब चलते हैं एरन जॉनसन की तरफ, कनाडा के ओपनर है, नवनीत धालीवाल के साथ ओपन करेंगे। फिर आपको यहाँ पे परगत सिंह दिख जाते हैं, परगत सिंह स्लैश यहाँ पे इस गेम में रैन पठान के बहुत ज़्यादा चांसेस है ग्यारह में आने के। निकोलस कीटन कमाल के क्रिकेटर है, बारबाडोस से आते हैं ये। फिर आपको यहाँ पे श्रेयस मोवा, दिलप्रीत बाजवा, डिलॉन हेलग, साद बिन जफर, जूनियर सिद्दीकी the leg, German I mean Jeremy Gordon, ये भी आते हैं बारबाडोस से। कलीम साना, ये लेफ्ट आर्म पेसर है। और मैंने कहीं पढ़ा था यार, कलीम साना जी है ना, इन्होंने शायद बाबर आजम का आउट किया था एक बार list game, first class game के अंदर 2013-14 के टाइम पे, जो क्वाद आजम ट्रॉफी होती है पाकिस्तान में, फर्स्ट क्लास जैसे रणजी होती है। Mohammad Rizwan open with Babar Azam, but इस गेम में सैम आयुब के चांसेस उस्मान खान को टीम बाहर कर सकती है। फ़खर जमान, शादाब खान, इफ्तिखार चाचू, इमाद वसीम, शाहीन शाह अफरीदी, नसीम साहिर इसराफ, मोहम्मद आमिर। तो बहुत से प्लेयर्स का इस टीम में रोल जस्टिफाइड नहीं है। इफ्तिखार चाचू का नहीं है, पता नहीं क्या कर रहे हैं। शादाब भी बॉलिंग नहीं कर रहे, सिर्फ बैटिंग में कुछ खास कर नहीं पा रहे, तो लफड़े लफड़े हैं इस टीम में। Canada player history, Saad bin Zafar Punjab Pakistan से आते हैं, नवनीत धालीवाल अपने भारतीय पंजाब से, निखिल दत्ता कुवैत से आते हैं, Jeremy Gordon Guyana, Dillon Heilig Guyana, Junior Siddiqui Sindh Pakistan, Kaleem Sana Rawalpindi Pakistan, Babar Azam का आउट किया था इसने, याद रखना आपने। Nicholas Kirton Barbados and same for the आ, क्या नाम है इसका, श्रेयस मोवा। जेरमी गॉर्डन और हाईलैंगर गयाना से आते हैं, शायद मैंने प्लेइंग इलेवन में बारबाडोस बोल दिया था, क्षमा चाहता हूँ, फ्लो फ्लो में निकल गया हो, फीलिंग्स को पकड़ना नहीं है वो वाली जो बताया था मैंने आपको। परगत सिंह पंजाब। ये टी ट्वेंटी I stats है कनाडा के प्लेयर्स के, आप इसको पढ़ सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं समझा देता हूँ। एरन जॉनसन सोलह मैचेस खेल चुका है इस टी ट्वेंटी I format के अंदर, इक्यावन की औसत है, सात सौ रन है। वर्ल्ड क्रिकेट के अंदर तीन ही प्लेयर्स हैं जो पचास के ऊपर औसत लेके बैठे हैं, पाँच सौ के ऊपर रन है। एक सूर्या बाहू है जो T twenty I number one batter है, फिर एरन जॉनसन है, फिर आते हैं रिजवान। तो दोनों आपको इस गेम में दिखेंगे खेलते हुए। इसका भी स्क्रीनशॉट चाहिए तो ले लो आप, ठीक है। एरन जॉनसन चौदह रन इस वेन्यू के ऊपर लास्ट गेम में अगेंस्ट आयरलैंड आया था। रिसेंट फॉर्म चौदह तेईस तैंतीस एक चौहत्तर सोलह पंद्रह, थोड़ा सा डिप हुआ फॉर्म। नवनीत दहलीवाल हेड टू हेड नहीं खेला वेन्यू के ऊपर, छह रन, वैसे हेड टू हेड किसी ने नहीं खेला। अटैकिंग प्लेयर है, पहले गेम में इसने अगेंस्ट यूएसए डलास पे 61 की बहुत ही शानदार पारी खेली थी। तो इस प्लेयर में है यार इंटेंट, अगर आप देखते हैं शॉट्स अच्छे खेल लेता है, सीरियस प्लेयर है। परगत सिंह ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मेरी नहीं है इस भाई साहब से, बहुत ही ज़्यादा स्लो खेलते हैं। एक सौ दो का तो स्ट्राइक रेट है टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर है, इस गेम में बाहर भी जा सकते हैं। दिलप्रीत बाजवा लास्ट गेम में प्रमोशन मिला था उसको, वो टू डाउन निकोलस कीटन के ऊपर सात रन पे आउट हो गए थे बैटिंग फर्स्ट करते हुए। रिसेंट फॉर्म ठीक रहा है, अच्छा प्लेयर है। सात ग्यारह तैंतीस बावन चार उन्नीस इकसठ, मतलब कुछ ना कुछ कर लेता है, रोटेट कर लेना अगर आप कुछ अलग अलग लीग्स खेल रहे हो बड़ी बड़ी। स्मॉल लीग में तो निकोलस कीटन ही आपके लिए ऑब्वियस पिक है। फोर्टी नाइन रन है batting first, forty nine fifty one, मतलब क्या खेला बंदा ये। और अगर आप इसके वो देखते हैं नंबर्स, इस टूर्नामेंट के अंदर इसके सौ रन है दो मैचेस के अंदर। बाबर आजम के भाई पचास आठ रन है, उसकी टीम से कोई प्लेयर ही नहीं जिसने सौ रन बनाए हो जोड़ के। श्रेयस मोवा सैंतीस रन, इसी के ज़्यादा रन है यार बाबर आजम से। श्रेयस मोवा का भाई तू गजब क्रिकेटर है, ठीक है। सैंतीस बत्तीस नाबाद लास्ट दो मैचेस के अंदर अच्छा खेला है लौंडा हमारा ये श्रेयस मोवा। साद बिन जफर का एक मैच में एक रन एक विकेट है। लास्ट गेम में वो पिच ऑफ द डिलीवरी थी, हैरी टेक्टर को आउट किया और मैच सेट करके दिया था कप्तान साद बिन जफर ने। डिलॉन हेलिंगर गयाना से आते हैं, दो विकेट है, ball second, hard length hit कर लेता है, बैटिंग भी कर लेता है, प्रमोशन मिला था उसको, अगर आपने लास्ट गेम में देखा हो तो इस प्लेयर पे नजर रखना। जूनियर सिद्दीकी एक मैच में एक wicket, ball second, leg spinner intent बहुत अच्छा था इस गेम में खेलेगा मोस्टली। जेरेमी गॉर्डन दो विकेट है, बॉल सेकंड करते हुए, पेस उस बंदे के पास अच्छी खासी हार्ड लेंथ हिट कर लेता है, और अगर बॉल थोड़ा सा नीचे रह गई हार्ड लेंथ पे गिरने के बाद तो वो जो आ, क्या नाम था उसका, तंजीम शाकिब ने किया था, वैसा करके जा सकते हैं। कलीम साणा, साणा जी zero wicket ball second, recent form ठीक रहा था भाई का, बट डिप हो गया इस वर्ल्ड कप में आते आते। निखिल दत्ता देख लीजिए नंबर्स, ये रियान पठान डिजर्विंग प्लेयर है, बहुत अच्छा खेल लेता है ये। कलीम जी पहला तीसरा सत्रहवां उन्नीसवां, तो ये इसका रोल है कि दो ओवर नहीं गेंद दो डेथ में डालो आके। गॉर्डन का दूसरा चौथा छठवां बीसवां, <clears throat> जूनियर सिद्दीकी का पांचवा सातवां नौवां सोलहवां, साद बिन जफर का आठवां दसवां बारहवां चौदहवां, डेलन हेलिंगर का ग्यारहवां तेरहवां पंद्रहवां अठारहवां। ये प्रॉपर आपको ब्रावो वाला रोल निभाता हुआ दिख जाता है।
ये पाकिस्तान के टी ट्वेंटी I stats हैं, ये हैं हमारे T twenty I bowling stats. ये इनकी खासियत है पाकिस्तान की कि बैटिंग इनकी क्लिक करती नहीं है। पढ़ लेना इसको, teams with most two hundred plus score batting first since twenty twenty one, Pakistan का सिर्फ एक है। और ये देख लो आप, क्या ही कहने, पाकिस्तान रन रेट खराब खेला है बहुत। ये इनके टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की परफॉर्मेंस रहा है कि कौन कैसा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खेलता है। इस वर्ल्ड कप को स्टार्ट होने से पहले के नंबर्स थे ये। रिजवान हेड टू हेड किसी ने नहीं खेला तो बात ही नहीं करूंगा। वेन्यू के ऊपर इकतीस जो आया था अगेंस्ट इंडिया, और फिर यहाँ पे ये बाबर, फ़खर जमान, उस्मान खान, सबने तेरह तेरह रन बनाया था चेस करते हुए। उस्मान खान थोड़े इंटेंट वाइज लैक दिखे हैं, जो उनका काम अटैक करना वो नहीं कर रहे, और फ़खर जमान अटैक अच्छा कर रहे हैं लेकिन वो कैलकुलेट करके नहीं कर पा रहे अटैक। लास्ट गेम में भी आपने देखा होगा जिस तरह से आउट हुए। इमाद वसीम का पंद्रह रन है चेस करते हुए, जो लास्ट गेम में आया था, वो कहते हैं ना गेम चेंजिंग इनिंग्स थी इनकी, पंद्रह रन की कुछ बाईस तेईस गेंदों के अंदर जीरो विकेट निकाला। बॉलिंग अच्छी करी थी, कैचेस दो पकड़े थे भाई ने। शड़ी चार रन किया था चेस करते हुए, कुछ खास योगदान रहा नहीं इस गेम में। देखते हैं क्या बॉलिंग करेंगे या ग्यारह में भी आ पाएंगे। इफ्तिकार चाचू का पाँच रन चेस करते हुए, चाचा क्या हो गया भाई, सब उम्मीद कर रहे थे आपसे रन बनाओगे। पाकिस्तान के अंदर सब कह रहे थे हमारा चाचा चलेगा देखना आज, चाचा ऐसा चला भाई साहब पाँच रन पे आउट हो गया ना भाई साहब। उसमें चला था, क्या कहते हैं उसको, सुपर ओवर वाले मैच के अंदर। चाचू टाइम आ गया है अपने जो लौंडे है उनको जगह देने की, बाहर खाने जाने का टाइम आ चुका है, क्योंकि पूरे पाकिस्तान के अंदर बातचीत चल रही है कि ये जो प्लेयर्स कुछ जो इस टीम में बैठे हुए हैं वो डिज़र्व नहीं करते। अबरार अहमद को टीम नहीं खिला रही जो मिस्ट्री लेके आता है शदाब के बदले। शाहीन एक विकेट है लास्ट गेम के अंदर जो आया था अगेंस्ट इंडिया, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है इस गेम में, क्रूशियल पिक रहेगा आपके लिए। नसीम शाह तीन विकेट निकाले लास्ट गेम में, बहुत important pick, with the bat भी वैल्यू दे जाता है जिस तरह की टीम है। तीन विकेट है हैरिस रऊफ का। आ, भाई ज़्यादा इंटेंट इसका अच्छा दिखा नसीम शाह, इसको खिलाओ नंबर चार पे आप, मस्त खेलेगा ये। नंबर तीन पे वन डाउन खिलाओ इसको उस्मान खान के बदले, तीस चालीस रन कर जाएगा। हैरिस रऊफ दो विकेट, आमिर दो विकेट, बॉलर्स तो खैर सारे इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, पहला ओवर था शाहीन का, पहला, तीसरा, पांचवा, उन्नीसवां, नसीम का दूसरा, आठवां, चौदहवां, सोलहवां। अब क्यों नसीम ने दूसरे ओवर में विराट को आउट किया तो उसको आठवां ओवर क्यों दिया गया? आमिर का चौथा, छठवां, पंद्रहवां, सत्रहवां, इफ्तिकार का सातवां, इमाद का नौवां, ग्यारहवां, तेरहवां, हैरिस रऊफ का था दसवां, बारहवां, अठारहवां। अब कोई मैचअप ही नहीं है तो मैं क्या बताऊँ आपको। एक मैचअप है वो साद बिन जफ़र और शदाब खान का, हाँ जीरो बॉल जीरो रन एक बार आउट किया है, ऐसा मैचअप होता है। जी हाँ, वाइट बॉल चली जाती है ना, उसको बॉल काउंट नहीं किया जाता। और हैलेगर ने इसको आउट किया जब Canada global T twenty league भी थी तब खेलने आए थे अपने भाऊ। Babar Azam the mid face after T twenty world cup अच्छा खेला है बट निराश किया लास्ट गेम में। और एरन जॉनसन के बाद थर्ड प्लेयर है ये।
इसकी पचास के ऊपर औसत हो और 500 प्लस रन हो इस वर्ल्ड कप साइकिल में। आजम खान द लेजेंड, इनका एक और वीडियो आया था, कुछ खा रहे थे भाई साहब ये फास्ट फूड, मतलब भाई को जीने नहीं दोगे आप, ठीक है। दुनिया वालों क्या कर रहे हो भाई के साथ, जाती कर रहे हो, खाने तो दो भाई को चैन से। हम मानते हैं भाई को पसंद है फास्ट फूड, खाएगा वो, ठीक है। अब डाइटिशियन जो प्रोग्राम बना रहे हैं इस बंदे के लिए वो साइड में रखता ही है, ठीक है, उसको फ़र्क नहीं पड़ता। Shadab Khan failure in the mid phase, बात भी करी थी हमने इसके बारे में अच्छे से। Shaheen one of the best bowler है, सेकंड बेस्ट स्ट्राइक रेट है in terms of wicket taking. Nick की बात करते हैं, तैंतीस विकेट उन्नीस मैचेस के अंदर after the T twenty world cup cycle. Haris Rauf power play में बॉलिंग नहीं करे जब से मैंने स्टैट्स दिखाना चालू किया है। पाकिस्तान वालों की अच्छे से स्टैट्स देखा है, इनके एनालिस्ट ने मेरे वीडियो देख के टीम मैनेजमेंट को बात पहुंचाई और फिर उन्होंने उसको पावर प्ले में बॉलिंग बॉलिंग देना ही बंद कर दिया। रिजवान बाबर कॉमन कैप्टन अलग, शाहीन है, हैरिस रॉफ, हेलेगर, नसीम सौ आप रोटेट कर सकते हैं। टीम्स की बात कर लें फटाफट अब तो मेरे देखें टीम ऐसी बनेगी, सीधी बात है कि कनाडा के फेवर में टीम बनाऊंगा फुल मैं, दस एक की, एक पाकिस्तान का प्लेयर लूंगा सिर्फ मैं, जो होगा रिजवान, बात खत्म, आगे चलते हैं। मस्ती कर रहा हूँ यार, सीरियस मत लेना। रिजवान होगा मेरी टीम में, सीधी बात है। श्रेयस मुआव को आप बैक कर सकते हैं, थोड़ा सा इस गेम में रिस्क होगा कि इतने बढ़िया बॉलर्स जो मतलब सीरियसली कहूँ यार, हंसी मजाक को साइड में रखते हैं, बॉलिंग बहुत अच्छी है पाकिस्तान की as compare to their batting, तो बाबर को भी ले लीजिए। ये दो प्लेयर्स ना जब लंबा टिक जाएं, दोनों में से एक बंदा भी पावर प्ले में आउट हो जाता है बाबर रिजवान में से, तो फिर कहानी पलट सी जाती है। तो इस गेम में दोनों लंबा खेलने को देखेंगे, अब नहीं तो कब, ये सीधी बात है। स्ट्राइक रेट भी बूस्ट करना पाकिस्तान ने, तो पाकिस्तान इस गेम में बहुत ज़्यादा हार्ड जाएगी, हार्ड इन द सेंस अगर टारगेट चेस करना हुआ तो ये दस ओवर के अंदर चेस करने की कोशिश करेंगे, और अगर पहले बॉलिंग आ गई तो अंडर साठ सत्तर रन ऑल आउट करने की कोशिश करेंगे कनाडा को, और कनाडा आउट हो भी सकती है। Don't under under estimate Pakistan team, सीधी बात है। निकोलस कीटन अच्छा पिक होगा फिर से, अच्छा प्लेयर है ये, ऑलराउंडर में आते हैं, तो यहाँ से मेरे को सबसे इंपॉर्टेंट लगे है लिंग, इमाद वसीम, साद बिन जफ़र को लास्ट मिनट पे देखते हैं। अब एक विकेट निकालेंगे तो आपको कितने पॉइंट, तैंतीस से चालीस पॉइंट दे जाएंगे। शाहीन, नसीम, आमिर, हैरिस रॉफ। अब मेरे लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है, हेलेगर को मैंने ले ही लिया है। और कौन है भाई साहब जिसको हम ले, फ़खर ज़मान या उस्मान खान, जो खेलता हो देखिए उसको ले लीजिए, ठीक है। फ़खर ज़मान आइडियली देखा जाए तो मिड फेस में दो दो अवे वाले बॉलर्स हैं, जैसे कि वहाँ पर है जूनियर सिद्दीकी लेग स्पिनर है, Saad bin Zafar left arm orthodox spinner, उनको तो भाई साहब फ़खर ज़मान बहुत बुरा धोता है। तो इस गेम में चांसेस है फ़खर ज़मान की एक हाफ सेंचुरी वाली पारी आ सकती है। और Jeremy Gordon hard length hit करता है अच्छी खासी, इसको लास्ट टाइम भी मैंने कहा था अच्छा पिक रहेगा इस वन के ऊपर, आप बैक कर लेना। Jeremy Gordon bowling first must pick, या फिर कलीम साना को भी आप बैक कर सकते हैं।
ठीक है, लास्ट प्लेयर मैं आप पे छोड़ रहा हूँ यार, जो आपका दिल उसको ले लीजिए। उस्मान खान को मैं ले लेता हूँ, मौका दिया दे, देते हैं इस भाई को एक और। कैप्टन मेरे होंगे इस गेम में मोस्टली शाहीन नई गेंद से थ्रेटफुल हो सकते हैं, और नसीम साहब के पास है, रिजवान एक अच्छा पिक हो सकते हैं क्योंकि कीपिंग करेंगे इस गेम में। तो ये टीम बनी मेरी, देखते रहिए Stats Guruji. Love you guys, see you soon and all the best for this clash. सात घंटे बचे मैच के अंदर, तो यार वीडियो को फैला देना अच्छा लगता है जब चार लोग जो देख रहे होते हैं उसमें से दस पंद्रह लोग और जुड़ जाते हैं, तो यार शेयर किया करो, अच्छा लगता है यार, दिल भर जाता है मेरा जब आप वीडियो शेयर करते हो, मेरी फीलिंग्स अच्छी हो जाती है यार, समझा करो इसको, अच्छा लगता है जब देख के कि वीडियो को शेयर किया जा रहा है, भाई अपने माहौल सेट कर रहे हैं चारों तरफ, व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, अपने भाई बंधुओं के पास। ठीक है, अगर पसंद आए तो शेयर करो, बगल में डिसलाइक का बटन है वो भी आप दबा सकते हैं, पसंद नहीं लाइक का भी बटन है, तो कुछ ना कुछ यार इंटरेक्शन दे के आओ यार, क्यों यार वो जिंदा लाश की तरह हो यार, कुछ लिखो, दो तीन शब्द अपने दिल के बयां करो, शाइनेस को हटाओ जरा, ठीक है यार, मजे में रहो, क्या चल रहा है भाई ये जीवन के अंदर, तो लिख देना कुछ दो शब्द, ठीक है, गाली भी चलेगी, मैं पढ़ लूँगा उसको, ठीक है। तो देखते रहिए Stats Guruji, see soon, love you and all the best for this game and thanks for watching the video.